हिंदुस्तान, दुनिया का सबसे युवादेश, जहां 60 फीसिदी आबादी युवाशक्ती से लैस है. उस युवाशक्ती का बहतर इस्तिमाल कर देश को दुनिया की स्किल्ड कैपिटल पनाने के लिए भारत सरकार महत्वकांग्शी स्किल्ड इंडिया प्रोग्राम चला रही है. इसके तहद देश में कई स्किल्बेस्ट स्कूल चल रहे हैं. लेकिन हैरान करने वाली बात ये है कि वो स्किल्बेस्ट स्कूल और कॉलेज अपने यहां ट्रेनिंग देने के बावजूद साट से सतर फीसदी डिग्री और डिपलोमा धारक युवाओं को नौकरी के लिए तयार नहीं कर पाते. यानि उन्हें रोजगार पाने के लायक नहीं बना पाते. क्योंकि जादा तर युवाओं के पास क्वालिफिकेशन तो होती है, लेकिन बाजार की डिमांड के मुताबिक वो स्किल्ड नहीं होते. मगर अब ऐसा नहीं होगा. युवाओं के सामने आ रही इस समस्या को दूर करने के लिए हर्याना सरकार ने पहल करते हुए राजे की पहली स्किल्ड युनिवर्सिटी यानि श्री विश्वकर्मा स्किल्ड युनिवर्सिटी को सन 2016 में स्थापित किया. इस युनिवर्सिटी और इसके पाठ्यकर्म के प्रारूप को तयार करने की जिम्मेदारी श्री राज नहरू को दी गई, जिन्हें इस विश्व विद्याले का वाइस चॉंसलर नियुक्त किया गया है. श्री नहरू के नित्रित्व में श्री विश्वकर्मा स्किल युनिवर्सिटी इंडिस्ट्री की भागीदारी के साथ महस छे महीने में ही ओफ कैंपस मॉड्यूल के तहत अनेक कॉस शुरू किये, जहां युवाओं को उनकी प्रतिभा के मताबिक काउशल विकास, यानी स् अनुखे विश्व विध्याले में विध्यार्थियों को उनके पसंदीदा कौशल आधारत इंडिस्ट्री में कोस के दोरान ही पेड ट्रेनिंग करने का मौका मिलेगा, यानी ट्रेनिंग भी होगी और महनताना यानी स्टाइपेंड भी मिलेगा, इसके साथ ही आरंभ की ग विध्यार्थी अपने स्किल के बढ़ते स्तर के आधार पर कौशल में पीएच डी भी कर पाएंगे, पहले ऐसा नहीं था, स्किल के स्टैंडर्ड्स को वर्ल्ड क्लास बनाने के लिए अंतर राश्ट्रिय स्तर के ट्रेंड टीचर्ज और फाकल्टी युनिवर्सिटी का हि इसके अलावा श्री विश्व कर्मा युनिवर्सिटी में परंपरागत कौशल के साथ साथ गैर परंपरागत कौशल क्शेत्र जैसे देसी नृत्य, आर्ट, योग, भुनाई, को भी पाठ्यक्रम में जोडा जाएगा इस महत्व कांक्षी विश्व वध्याले के प्रारूप को हकीकत की जमीन पर तयार करने के लिए हर्याना के गाउं दुधौला में 82 एकड की भूमी को चुना गया लेकिन स्किल युनिवर्सिटी को स्थापित करने के लिए दुधौला गाउं की भूमी का ही चैन क्यों? इसका जवाब छिपा है पलवल के Master Development Plan 2021 में जिसके मताबिक प्रिथला गाउं और उसके आसपास के पलवल के इलाकों का विकास होना है इसमें पहले से ही ज्यादतर एरिया इंडस्ट्रियल है जिनका और विकास होना है दुधौला गाउं की विशाल काई भूमी पर उभर रही श्री विश्वकर्मा स्किल युनिवर्सिटी का जर्रा जर्रा अपने आप में अनूठा है इसकी शुरुआत होती है इसके नाम से विश्वकर्मा जो देवताओं के वास्तुकार और दिव्य तकनी की जानकार माने जाते हैं विध्यार्थियों में उसी कौशल को पैदा करने के उदेश से कौशल विश्व विद्याले के नाम में विश्व कर्मा का समावेश किया गया अब बात विश्व विद्याले की सनरचना की आस्मान से देखने पर विश्व विद्यालय का शैक्षनिक और प्रशासनिक परिसर रथ की तरह नजर आएगा आखिर रथ की डिजाइन में युनिवरसिटी क्यों? महाभारत के युद्ध में एक दिव्य रथ पर ही अर्जुन को भगवान श्री कृष्ण ने हर्याना की पवित्र भूमी पर ज्यान का वो संदेश दिया था जिसने अर्जुन की जीत का मार्ग प्रशस्त किया था रथ को जीत और सफलता का मूलाधार मान कर ही विश्व विद्याले को ये अनोखा आकार दिया गया है आशे ये है कि जिस तरह दिव्य रथ पर बैठ कर अर्जुन ने कला कौशल से जीत हासिल की उसी तरह रथ रूपी इस विश्व विद्याले के विध्यार्थी भी कला कौशल के जरिये जीवन में जीत हासिल करें ये देखे इस संकल्पना को दिखाने के लिए युनिवर्सिटी में कला कौशल के संकायों की इन छे शांदार इमारतों को अर्जुन के रत में जुते घोडों की तरह दिखाया गया है जबकि उसके मध्य में स्थित, हाई टेक पुस्तकाले को रत के सारती श्री कृष्ण की तरह ज्यान और विज्यान का केंद्रिय आधार माना गया है प्रशासनिक ब्लोक और ओडिटोरियम को ज्यान रूपी रत के दो संतुलित पहिये माना गया है जो विश्व विद्याले को विकास के पत पर आगे बढ़ाने में संतुलन प्रदान करेंगे इन सब के बीच विश्व विद्याले में प्रवेश करते ही मुख्य आहाते के बिलकुल मध्य में सुशोभित होगी भगवान विश्व कर्मा की भव्य मूर्ती जो इस अनोखे रथ रूपी ज्यानकुंज के निर्मान की अनोखी वास्तुकला डिजाइनिंग कौशल का प्रतीक बनेगी इन सब के बीच स्काइवॉक की अनोखी परिकल्पना और इको फ्रेंडली उनिवर्सिटी का मॉडल इस विश्व विद्याले को अंतर राष्ट्रे अस्तर पर अलग पहचान दिलाता है स्काइवॉक मुक्त गलियारों की ऐसी परिकल्पना है जिसमें विश्व विद्याले के सभी कोशल शिक्षन संकायों से लेकर अकादमिक संकाय और ऑडिटोरियम सभी आपस में इस तरह जुड़े रहेंगे जिनमें घूमने पर प्राकृतिक वातावरण के साथ युनिवर आश्ट्रियम मानकों के आधार पर बन रही श्री विश्व कर्मा कोशल युनिवर्सिटी का संपून निर्मान तीन चरनों के तहत करीब दस साल में पूरा होना है जिसमें प्रथम चरन के अंतरगत करीब 425 करोड की लागत से 4000 से ज्यादा बच्चों के लिए 125,000 वर्ग मी तरक्षेत्र में शैक्षनिक और स्किल ट्रेनिंग सुविधाओं का विकास किया जाना है इस चरन को मार्च 2020 तक पूरा होना है जिसके अंतरगत 9 से 12 की कक्षा के लिए कला कौशल का अंतर राश्ट्रिय ट्रेनिंग युक्त फीडर स्कूल इस फीडर स्कूल में सिर्फ परंपरागत पढ़ाई नहीं बलकि विध्यार्थियों के रूची के अनुरूप उन्हें स्किल की चरन पध्ध ट्रेनिंग मिलेगी यानि रूची आधारित विशेश शिक्षा इंटरनाशनल मानकों के अनुरूप बनाए गई Central Library Building जिसमें High Tech Computer Center और Student Activity Center को स्थापित किया जाएगा Center of Excellence जिसमें भागीदार इंडिस्ट्रीज अपनी अत्याधोनिक तक्नीक से विध्यार्थियों को रूबरू कराएंगी विध्यार्थियों को तरो ताजा रखने के लिए Cafeteria, Shopping Complex और Health Center की व्यवस्था होगी Sports Complex जिसमें Stadium, Swimming Pool और Gymnasium बनाए जाएंगे Auditorium और Convention Center जिसमें Skill Museum भी स्थापित किया जाएगा चात्र चात्राओं के लिए अलग-अलग शांदार चात्रावास जिसमें बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ के नारे को अंगिकार करते हुए पचास पीसदी भागिदारी लड़कियों की होगी 20 कमडों वाला गेस्ट हाउस, जिसमें होगी डाइनिंग और कॉन्फरेंसिंग फसिलिटी भी विश्व विद्याले को अंतराश्ट्रिय मानकों के तहत एको फ्रेंडली संकल्पना के आधार पर तयार किया जाना है जिसमें विश्व विद्याले परिसर के कुल भूभाग का करीब 70 फीसदी हिस्सा पेर पौधों और हरियाली से सजा होगा इसके लिए विश्व विद्याले को ऐसे डिजाइन किया गया है जहां लोग ज्यादा से ज्यादा पैदर चलने को प्रेवित हों और आस्मान से देखने पर ये हरित चेत्र अनोखा एसास कराए सभी इमारतों को इस तरह से डिजाइन किया गया है जिससे दिन के समय सूर्य के प्रकाश का अत्याधिक उप्योग हो सके इमारतों में ताप रोधन के लिए उच्च गुनवत्ता युक्त डबल ग्लास का इस्तिमाल किया जाएगा ग्लास के आगे सूरज की सीधी किरनों को रोपने के लिए स्पेशल लूवर्स का इस्तिमाल किया जाएगा हर इमारत के निर्मान में एको फ्रेंली गुनवत्ता युप्त ग्रह के मानकों पर आधारित मटीरियल का इस्तिमाल होगा अकादमिक और आवासिय परिसरों को अलग-अलग करने के लिए आठ एकड का घणा हरित क्षेत्र प्लान किया गया है समूचे विश्व विद्याले में जल सनरक्षन आधारित तक्नीक पर बने फिक्स्चर्स का इस्तिमाल होगा समस्त भवनों में रेंग वाटर हावस्टिंग तक्नीक इस्तिमाल की जाएगी बिजली सनरक्षन के लिए LED लाइट के साथ स्मार्ट लाइटिंग का इस्तिमाल होगा विश्व विद्याले में बिजली की जरूरत के लिए हर बिल्दिंग की छठ और दक्षेनी दीवारों पर सोला पैनल लगाय जाएगे विश्व विद्याले में Automatic Sewage Treatment Plant लगाया जाएगा, जिसके शोधित पानी को टोइलिट की फ्लशिंग और हौटी कल्चर के लिए इस्तिमाल में लाया जाएगा. इन सभी विशिष्ट मानकों को मिला कर श्री विश्व कर्मा Skill University को Net Zero Campus बनाया जाएगा. बढ़ते भारत, चमकते भारत, विकसित भारत और स्किल्ड भारत की संकल्पना को हकीकत के पंख लगाने का अन्यूठा आगाज है ये. इसमें कोई शत नहीं. श्री विश्व कर्मा कोशल विश्व विद्याले का बदलती दुन्या के साथ बदलते और मस्बूत भारत के निर्मान में एहम योगदान रहेगा. जिसे देख पूरी दुनिया कहेगी कौशल भारत, कुशल भारत, दिव्य भारत, विकसित भारत